जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है राहुल परमार। कल क्लास के अंदर बेटा हमने डिस्कस किया था साइक्लोन्स को। साइक्लोन कैसे आते हैं, हमने दो टाइप के साइक्लोन देखे थे, tropical cyclone, temperate cyclone. Tropical cyclone और टेम्परेट साइक्लोन में कई सारे डिफरेंस देखे थे। उसके बाद हमने टोर्नेडो देखा था। ये सारे जो टॉपिक्स हैं, ये टॉपिक हैं क्लाइमेटोलॉजी के, मतलब एटमॉस्फेयर साइंस। अभी तक क्लाइमेटोलॉजी में हमने पढ़ा क्या है? क्लाइमेटोलॉजी में हमने स्टडी की है एटमॉस्फेयर की, एटमॉस्फेयर के कॉम्पोजिशन की, एटमॉस्फेयर के स्ट्रक्चर की, फिर हमने टेम्परेचर पढ़ा, इंसोलेशन पढ़ा, प्रेशर पढ़ा, विंड सिस्टम पढ़ा। उसके बाद हमने साइक्लोन्स देखे, ह्यूमिडिटी देखी, रेनफॉल देखी, प्रेसिपिटेशन के अलग-अलग तरीके देखे। इस लेक्चर के अंदर हम आज वर्ल्ड के कुछ climatic regions पढ़ेंगे। climatic regions क्या होते हैं? climatic regions को जानने से पहले हम क्लाइमेट को जानेंगे। क्लाइमेट क्या होता है? इतने दिन से जो हम एटमॉस्फेयर साइंस पढ़ रहे, उस एटमॉस्फेयर साइंस के अंदर जो प्रेशर, जो टेम्परेचर, जो ह्यूमिडिटी, जो रेनफॉल, जो विंड की स्पीड हमने पढ़ी, किसी एक एरिया में ये सारे एलिमेंट्स अगर लंबे वक्त तक रहे तो उस एरिया की ये क्लाइमेटिक कंडीशन बन जाती है। मतलब और सिंपल भाषा में कहे तो temperature, pressure, humidity, rainfall, cloud cover, fog, ये सारे क्लाइमेट के एलिमेंट हैं। ये एलिमेंट किसी एरिया के अंदर जब रहते हैं छोटे टाइम के लिए तो हमें उस एरिया का वेदर पता चल जाता है। और यही एलिमेंट अगर यदि मोर देन 21 ईयर उसी एरिया में रहेंगे तो हमें उस एरिया के क्लाइमेट के बारे में पता चल जाएगा। तो अभी तक हमने सब कुछ जो पढ़ा था वो कॉन्सेप्ट था। आज हम as a case study start करेंगे वर्ल्ड के climatic region, मतलब लोकेशन के अकॉर्डिंग देखेंगे हम अलग-अलग climatic region में क्यों चेंजेस आते हैं। जैसे अगर इक्वेटोरियल एरिया है, ये है अर्थ, अर्थ पर इट इज 0 डिग्री इक्वेटर, तो इक्वेटर के पास जो एरिया है यहां पर इंसोलेशन ज्यादा होगी। अगर यहां इंसोलेशन ज्यादा होगी तो यहां का क्लाइमेट पोलार एरिया के क्लाइमेट में थोड़ा अलग होगा, कुछ अलग एनामोलस बिहेवियर शो करेगा दोनों की कंडीशन एक दूसरे के साथ में। अब इसी तरीके से हम लोकेशन वाइज वर्ल्ड के कई सारे क्लाइमेट्स देखेंगे इस चैप्टर के अंदर। क्लाइमेट्स देखेंगे, वहां के जहां का क्लाइमेट देखेंगे उस एरिया के ट्राइब्स के बारे में देखेंगे। अगर वहां कोई ट्राइब मिलती, जैसे हम मानसून टाइप क्लाइमेट की बात करेंगे जो इंडिया के अंदर है, तो इंडिया में कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट ट्राइब मिलती है उन ट्राइब्स की बात करेंगे। ट्राइब्स को स्टडी करने के बाद हम वहां की इकोनॉमिक एक्टिविटी को देखेंगे। जैसे कोई कंट्री होती है जो कि ज्यादातर डिपेंड करती है किसके ऊपर, इंडस्ट्रियलाइजेशन के ऊपर। कोई सी कंट्री है जो डिपेंड करेगी किसके ऊपर, एग्रीकल्चर के ऊपर। तो हमें क्लाइमेट के अनुसार वहां के लोगों का रहन सहन पता करना है। तो इस चैप्टर के अंदर बेटा हम स्टडी करेंगे वर्ल्ड के climatic region. तो स्टडी करते हैं।
On the basis of temperature, temperature के बेसिस पर कोपेन, गीगर और थेवार्था, इन लोगों ने अलग-अलग क्लाइमेटिक जोन्स बनाए थे। बट कोपेन्स ने ये चार क्लाइमेटिक, पांच क्लाइमेटिक जोन्स बनाए थे on the basis of temperature. वो एरिया जहां पर टेम्परेचर बहुत ज्यादा रिसीव्ड होता है, जहां पर सनलाइट डायरेक्टली गिरती, उसे नाम दिया गया मेगाथर्म। मेगाथर्म इसे नाम दिया गया। और यहां पर टेम्परेचर हमेशा मोर देन 16 डिग्री होता है। और विंटर छोटी होती है, समर यहां पर ज्यादा होती है, ज्यादा टाइम तक यहां पर समर देखने को मिलती है, विंटर यहां पर कम होती है। तो पहला होता मेगाथर्म। दूसरा होता जेरोफाइट। जेरोफाइट जहां भी वर्ड आ जाए, मतलब मैं बात कर रहा हूं डेजर्ट्स की, कि डेजर्ट्स का क्लाइमेट कैसा होता है। तो डेजर्ट का क्लाइमेट आपको खुद को पता है, इवापोरेशन ज्यादा होती है और प्रेसिपिटेशन कम होता है। यही तो डेजर्ट का एक यूनिक कैरेक्टरिस्टिक है कि वो विश्व के कुछ ऐसे एरिया होते हैं जहां पर बारिश तो कम होगी पर जो पानी है वो पानी इवापोरेट ज्यादा होगा। और किसी भी एरिया का अगर कोई तालाब है, जैसे कि हम बात करते हैं राजस्थान के अंदर सांभर लेक की, तो सांभर लेक इवापोरेट होने के कारण, रेगुलर इवापोरेट होने के कारण वो एक सलाइन वाटर लेक बन गया। इसी टाइप से कई सारे एरिया है जहां पर इवापोरेशन ज्यादा होगा और प्रेसिपिटेशन कम होगा, तो वहां पर जो वाटर बॉडी है वो सलाइन हो जाएगी, खारापन आ जाएगा सबके अंदर। तो ये जेरोफाइटिक इकोसिस्टम। फिर इसके बाद हम बात करते हैं मीजोथर्म। जो मीजोथर्म होता है यहाँ पर mild winter with average temperature, ठीक है, यहाँ का जो विंटर है वो माइल्ड होती है और यहाँ एवरेज टेम्परेचर होता है 8 डिग्री से 18 डिग्री, मतलब ना तो बहुत कम और ना बहुत ज्यादा। मीजोथर्म के बाद फिर आता है माइक्रोथर्म। माइक्रोथर्म जो क्लाइमेट है वर्ल्ड के कई कम एरिया में मिलता है, बहुत ज्यादा एरिया के अंदर माइक्रोथर्म क्लाइमेट हमें देखने को नहीं मिलता। यहां पर विंटर में टेम्परेचर होता है 3 डिग्री और समर में यहां पर टेम्परेचर होता है 10 डिग्री, ठीक है, ये होता है माइक्रोथर्म। उसके बाद आता है हेकिस्टोथर्म। हेकिस्टोथर्म मतलब फ्रोजन क्लाइमेट या फिर परमाफ्रोस्ट। परमाफ्रोस्ट वर्ड मैं यहां पर इसलिए यूज कर रहा हूं, परमाफ्रोस्ट। परमाफ्रोस्ट का मतलब होता है परमानेंटली फ्रोजन। ऐसे एरिया जहां पर सनलाइट इतनी कम हो कि वो पूरे के पूरे विंटर के कवर में आ जाए, विंटर सीजन वहां पर बहुत ज्यादा प्रेवलेंट रहे, समर सीजन छोटा रहे, कम रहे, साल भर तापमान माइनस टेन डिग्री के ऊपर ना जाए, मतलब अर्थ के दोनों, दोनों पोलार एरिया। तो ये कहां आ जाएगा? ये आ जाएगा हमारा हेकिस्टोथर्म क्लाइमेट के अंदर। तो on the basis of temperature थ्रेवार्था ने पांच तरह के क्लाइमेट बताए। मेगाथम जो कि इक्वेटर के पास होता है, ट्रोपिक्स के अंदर होता है। दूसरा जेरोफाइट, जेरोफाइटिक क्लाइमेट डेजर्ट्स के अंदर होते हैं। तीसरा मीजोथम जो कि मेडिटेरेनियन कंट्री के अराउंड होता है, जहां पर टेम्परेचर 8 डिग्री टू 18 डिग्री तक होता है। नेक्स्ट माइक्रोटाइप, माइक्रोटाइप क्लाइमेट में 3 डिग्री होता है विंटर में और 10 डिग्री होता है समर में। फिर इसके बाद हेकिस्टोथम देखा, हेकिस्टोथम मतलब परमानेंटली फ्रोजन रीजन। तो on the basis of temperature Koppen ने क्लाइमेट्स को पांच पार्ट में बांटा। ये पांचों के नाम हमने देखे। यहां से स्टार्ट होता है बेटा हमारा चैप्टर। ये हमें सही तरीके से देखना है। एक बार क्रोनोलॉजी देखेंगे, हम चलेंगे डिग्री वाइज, कि डिग्री मतलब latitude, 0 to 10 degree latitude के बीच में दोनों हेमिस्फीयर की बात कर रहा हूं मैं, बट मैंने सिर्फ नॉर्दर्न हेमिस्फीयर को यहां पर लिया हुआ है। तो 0 टू 10 डिग्री पर हमें कौन सा क्लाइमेट मिलेगा, फिर 10 टू 30 डिग्री पर हमें कौन-कौन से मिलेंगे, 30 टू 45, 45 टू 65 और 65 टू 90 डिग्री। यहां पर ये CLIMATIC REGION हमेशा याद रखना हमें। जो भी हमने अभी तक जियोग्राफी के अंदर पढ़ा, क्लाइमेटोलॉजी के अंदर humidity, rainfall, precipitation, cloud cover, ये सारी की सारी चीजें यहां पर हम अप्लाई करेंगे बेटा इस एरिया के अंदर। इन सारे एरिया की temperature, pressure, humidity, rainfall, cloud cover, fog को पता करेंगे और फिर हमारी क्लाइमेटोलॉजी कंप्लीट हो जाएगी। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इक्वेटोरियल क्लाइमेट की। इक्वेटोरियल क्लाइमेट के बाद जब हम 10 टू 30 डिग्री के बीच में जाएंगे तो आपको याद रखना हम किसकी बात करेंगे, मॉनसून टाइप की बात करेंगे, फिर सूडान या फिर सवाना टाइप की बात करेंगे। यहां से एनडीए के अंदर खूब क्वेश्चन आते हैं exam के अंदर। सुडाना और सवाना टाइप की, सूडान और सवाना टाइप की बात करेंगे। फिर हम बात करेंगे हॉट डेजर्ट्स। यहां पर वर्ल्ड में कई सारे जो डेजर्ट्स है जिनको आपकी भी जानने की इच्छा है, आपकी इच्छा है कि इनके नाम हम जाने, उन डेजर्ट्स के बारे में हम यहां पर डिस्कस करेंगे। फिर हम बात करेंगे चाइना टाइप क्लाइमेट के बारे में। चाइना टाइप क्लाइमेट क्या होता है और वर्ल्ड के कौन-कौन से एरिया के अंदर चाइना टाइप क्लाइमेट मिलता है। फिर steppe type, again a grassland, NDA, यहां से कई क्वेश्चन पूछते हैं और जो क्वेश्चन इन दोनों ग्रासलैंड से आते हैं वो मैच द फॉलोइंग में आते हैं कि ये ग्रास कहां मिलती, वो ग्रास कहां मिलती, कौन सी ग्रासेस है वो, उन ग्रासेस की हम बात करेंगे। फिर हम मेडिटेरेनियन टाइप क्लाइमेट की बात करेंगे, वर्ल्ड का ऐसा एरिया जहां पर वाइन बनाई जाती है, तो कई सारे लोगों को इस बात से यहां पर इंटरेस्ट भी आएगा। तो हम मेडिटेरेनियन टाइप क्लाइमेट की बात करेंगे। फिर हम चले जाएंगे ब्रिटिश टाइप, साइबेरियन टाइप और लॉरेशियन टाइप के पास, जो कि हमारा कूल टेम्परेट मार्जिन के अंदर आता है। और फिर हम आर्कटिक पोलर रीजन को करके कंप्लीट कर देंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इक्वेटोरियल क्लाइमेट से। इक्वेटोरियल क्लाइमेट ग्लोब के अंदर आप देख रहे हो ये यहां पर मिलता है, जो रेड कलर से प्लॉट है, इस रेड कलर से प्लॉटेड एरिया के अंदर मिलता है इक्वेटोरियल क्लाइमेट। तीन कॉन्टिनेंट में मिलता है, एक साउथ अमेरिका, दूसरा अफ्रीका एंड तीसरा एशिया। ठीक है, यूरोप, नॉर्थ अमेरिका, इन कॉन्टिनेंट में ये नहीं मिलता, ये सिर्फ तीन जगह मिलता है। इसकी लोकेशन देखें, hot and wet climate found between 5 degree north and 5 degree south. गर्म है और मॉइस्ट है, यहां पर बारिश भी बहुत होती है और गर्मी भी बहुत होती है, मतलब ह्यूमिड क्लाइमेट है, उमस भरा क्लाइमेट है। प्रेसिपिटेशन यहां पर 150 सेंटीमीटर से 250 सेंटीमीटर तक होता है, हर महीने बारिश होती है। इक्वेटर एक ऐसा कंट्री है, एक ऐसा रीजन है वर्ल्ड का जहां पर सुबह से सनराइज होगा, सनराइज होने के बाद बिल्कुल चटक सूरज की रोशनी के साथ दोपहर तक सूरज की रोशनी गिरेगी, शाम तक बादल बन जाएंगे और शाम के थोड़े बाद बारिश होगी। रोज का यही सीन होता है यहाँ पर। जो आपने नोटिस किया होगा कि जैसे हमारे यहाँ पर जुलाई अगस्त के महीने में होता है कि दिन में तो धूप निकलती है और शाम को रोज बारिश होती है, exactly same condition throughout the year चलती रहती है। कहां पर? इस एरिया के अंदर, ठीक है। और इसे हम इक्वेटोरियल क्लाइमेट कहते हैं। यहां पर जो रेनफॉल होती है वो होती है कॉन्वेक्शनल रेनफॉल। अब मुझे कमेंट करके आप बताइएगा कॉन्वेक्शनल रेनफॉल क्या होती है। मैंने आपको पढ़ाया है कॉन्वेक्शनल रेनफॉल, ओरोग्राफिक रेनफॉल और फ्रंटल रेनफॉल के बारे में। तो वो कॉन्वेक्शनल रेनफॉल क्या होती है आप कमेंट करके मुझे जरूर बताना, मैं आपके इस आंसर का इंतजार करूंगा। इसके बाद यहां पर जो सबसे ज्यादा रेनफॉल होती है वो होती है अमेजन, नाम सुना होगा अमेजन, ब्राजील के अंदर। अमेजन वर्ल्ड की दूसरी बड़ी रिवर है जो अपने पास बहुत सारा पानी लेकर बहती है। अमेजन के अंदर विश्व के सबसे बड़े सांप मिलते हैं जिसे हम एनाकोंडा भी बोलते हैं। वो अमेजन यानी साउथ अमेरिका में ब्राजील वाले जंगलों में मिलते हैं। यहां पर इन जंगलों के अंदर हमें क्या मिलेगा? एनाकोंडा मिलेगा। इसके बाद है इन्हीं जंगलों के अंदर हमें जेगुआर मिलते हैं। जेगुआर कार नहीं, जेगुआर एक एनिमल होता है जो कि बिलोंग करता है बिग कैट फैमिली से। बिग कैट फैमिली मतलब जो टाइगर होते हैं, लायन, लेपर्ड, इनमें से बिलोंग करता है jaguar. Cheetah is not a part of big cat family. क्यों चीता बिग कैट फैमिली का पार्ट नहीं है? क्योंकि बिग कैट मतलब बड़ी बिल्लियां बनने के लिए दो चीजों की जरूरत होती है, एक तो बड़ा शरीर और दूसरा ग्राउलिंग पावर, जो दहाड़ने की ताकत होती है। जेगुआर भी दहाड़ता है, लेपर्ड भी दहाड़ता है, टाइगर भी दहाड़ता है और लायन भी दहाड़ता है, बट चीता जो है वो मियाविंग करता है। जैसे बिल्ली होती है ना, उसी की तरह चीता मियाविंग करता है। तो cheetah although the fastest animal of the world but it is not a big cat. और चीता कहां मिलता है, क्या करते हैं, उस बारे में हम सूडान टाइप क्लाइमेट में देखेंगे। तो यहां पर अमेजन के जंगलों में ये मिलते हैं। हेवी रेनफॉल होती है इक्विनॉक्स के बाद। अब मुझे बताइए इक्विनॉक्स कब आता है? इक्विनॉक्स मतलब इक्वल डे एंड नाइट। जब सन इक्वेटर पर आता है तब इक्विनॉक्स की कंडीशन बनती है। जब सन नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जाता है, जब ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर कब होता है? जून में।
और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पर दिसंबर में, ठीक है। तो यहां पर इक्वेटर पर सन कब होगा? इक्वेटर पर सन आता है in the month of September and March. याद रखना ये हमेशा, आप कभी भी कहां तक जाओ सिलेक्ट हो जाओ, बट ये चीजें लाइफ लॉन्ग याद रखना है कि सन की डायरेक्ट, डायरेक्ट जो किरणें होती है वो सितंबर और मार्च में इक्वेटर पर गिरती है। जून में वही किरणें कहां गिरती है? कैंसर पर, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, और दिसंबर में गिरती है कैप्रिकॉर्न पर। अब इंडिया के अंदर, इंडिया कौन से उस पे लेटीट्यूड पर आता है? इंडिया आता है ये यहां पर, यानी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पर। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पर इंडिया आता है और इंडिया में सबसे ज्यादा बारिश कब रिकॉर्ड होती है? जुलाई में, मतलब यहां पर समर सोल्स्टाइस के एक महीने बाद। ऑस्ट्रेलिया में कब रिकॉर्ड होती है? ऑस्ट्रेलिया में विंटर सोल्स्टाइस कब आता है हमारा? विंटर सोल्स्टाइस आता है दिसंबर में, और ऑस्ट्रेलिया में हाईएस्ट रेनफॉल रिकॉर्ड होगी दिसंबर के एक महीने बाद, मतलब जनवरी में। वहीं अब यहां पर इक्विनॉक्स कब बनते हैं? सितंबर और मार्च में, तो हाईएस्ट रेनफॉल कब होगी? September plus one October and March plus one April. तो अक्टूबर और अप्रैल के महीने में इक्वेटोरियल रीजन में बहुत ज्यादा बारिश रिकॉर्ड होती है। जब भी सन किसी भी लाइन पर जाता है, उस लाइन पर जाने के बाद जब वो गर्मी फैलाता है, गर्मी फैलती है तो क्या होता है? टेम्परेचर बढ़ जाता है, प्रेशर कम हो जाता है। तो दूर से जब हवाएं उस प्रेशर को भरने के लिए आती है तो अपने साथ कई सारा मॉइस्चर लेकर आती है और उसके कारण इन एरिया के अंदर फिर बारिश होती है। तो क्या हुआ कि जो हमारा इक्वेटोरियल रीजन है, इक्वेटोरियल रीजन में वन मंथ आफ्टर इक्विनॉक्स, इक्विनॉक्स का मतलब होता है बेटा equal day and equal night. और बहुत अच्छी बात मैं बताऊं आपको, जियोग्राफिकली परसों का जो दिन था ट्वेंटी थर्ड ऑफ सितंबर, वो इक्विनॉक्स था, मतलब इक्वल डे और नाइट की कंडीशन थी। अब सितंबर के बाद सन सदर्न हेमिस्फीयर में जाने स्टार्ट करेगा, ठीक है, अक्टूबर नवंबर दिसंबर में कहां पहुंचना उसको? ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पर। तो जैसे ही दिन छोटे हो जाएंगे और रात बड़ी हो जाएगी, कहां पर? इंडिया के अंदर। क्यों? क्योंकि सन चला जाएगा सदर्न हेमिस्फीयर में, जब सर्दी के दिन आएंगे, ठीक है, दिन छोटे हो जाएंगे, रात बड़ी हो जाएगी, हम तुमको भूल ना पाएंगे, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, इन चीजों को जानते हुए समझते हुए इक्वेटोरियल क्लाइमेट के बारे में कुछ और जानते हैं। इक्वेटोरियल क्लाइमेट पर जो टेम्परेचर मिलता है वो हमेशा 27 डिग्री प्लस मिलता है, मतलब 27 डिग्री से ज्यादा तापमान मिलता है। और 27 डिग्री टेम्परेचर किसके बनने की बहुत बढ़िया कंडीशन होती है? ट्रॉपिकल साइक्लोन की। पुराने लेक्चर के अंदर हमने देखा था। बट यहां पर ट्रॉपिकल साइक्लोन क्यों नहीं आएंगे? Because Coriolis force is absent on zero degree equator. Equator पर कोरियोलिस नहीं होता, इसलिए ट्रॉपिकल साइक्लोन इक्वेटर पर नहीं आते। तो यहां पर कितना सीजन में टेम्परेचर 27 डिग्री और 27 डिग्री से ऊपर ही रहता है। अब यहां पर वेजिटेशन की बात करते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। वेजिटेशन में बेटा यहां पर डिस्टिंक्ट लेयर का अरेंजमेंट होता, पेड़ जो होते हैं लेयर बाय लेयर, जिसे कैनोपी बोला जाता है, कैनोपी की तरह अटैच होते हैं। पहले सबसे ऊंची लेयर, फिर दूसरी लेयर, फिर तीसरी लेयर, फिर चौथी लेयर। यहां पर आपको दिख रहा है सबसे ऊपर इमरजेंट लेयर, फिर कैनोपी लेयर, फिर अंडर स्टोर लेयर, फिर श्रब्स लेयर और फिर आता है फॉरेस्ट फ्लोर। मतलब कि जो जंगल होता है उन जंगल में जो पेड़ होते हैं, पेड़ की हाइट होती है साठ साठ फुट, बहुत बड़ा होता है साठ फुट। तो साठ फुट के कारण कभी भी सनलाइट जो फॉरेस्ट का फ्लोर है वहां तक पहुंच ही नहीं पाती। तो जितनी भी ज्यादा स्पीसीज होती है वो ऊपर ऊपर बहुत मिलती है पेड़ों पर, और पेड़ों के नीचे नीचे स्पीसीज काफी कम मिलती है। तो distinct layer of arrangement. Second, multiple species. In area के अंदर दो एकड़ के अंदर दो से तीन लाख स्पीसीज मिलती है प्लांट्स की, समझ रहे हो? दो एकड़ के जंगल के अंदर दो से तीन लाख स्पीसीज प्लांट की। क्यों? क्योंकि रोज बारिश होती है, रोज तापमान बढ़ता है। पेड़ पौधों को क्या चाहिए? दो ही तो चीज चाहिए, एक तो सूरज की रोशनी और दूसरी बारिश। वो दोनों यहां पर सफिशिएंट मिलती, इसलिए यहाँ के जंगल बहुत डेंस हो जाते हैं। तीसरा यहाँ की कैरेक्टरिस्टिक है फॉरेस्ट क्लियरिंग। यहां पर जितनी भी ट्राइब्स रहती है वो ट्राइब्स क्या करते हैं, जंगलों को काटते हैं और जंगलों को काटने के बाद वहां पर खेती करते हैं, जिसे हम शिफ्टिंग कल्टीवेशन भी कहते हैं और इंडिया में जिसे झूम कल्टीवेशन कहा जाता है, जो कि नॉर्थ ईस्ट में भी अलग अलग ट्राइब्स परफॉर्म करती है। तो शिफ्टिंग कल्टीवेशन या फिर फॉरेस्ट क्लियरिंग यहाँ की एक और कैरेक्टरिस्टिक है। ग्रेट वेराइटी ऑफ वेजिटेशन, जैसा कि मैंने यहां पर बताया था, मल्टीपल स्पीसीज में कई तरह के प्लांट्स मिलते, कई ज्यादा प्लांट्स मिलते इस एरिया के अंदर, तो वेराइटीज भी है वेजिटेशन के अंदर। नेक्स्ट, यहां पर मिलने वाली ट्राइब्स की बात करते हैं। यहां जो ट्राइब मिलती है वो है Indian tribe. This is the Indian tribe. एक सेकंड, इंडियन ट्राइब मिलती है अमेजन के जंगल में, मतलब साउथ अमेरिका। दूसरी पिग्मीस मिलते हैं कोंगो। कोंगो एक रिवर का नाम है, पता करके बताइएगा कोंगो रिवर कौन से कॉन्टिनेंट के अंदर बहती है। इसी तरीके से हम वर्ल्ड ज्योग्राफी कवर करेंगे, जो रिवर्स है उनकी बात हम इसी CLIMATIC REGION के अंदर करेंगे। तो कोंगो रिवर के अंदर मिलती है पिग्मी ट्राइब। अब आपको बताना है कोंगो रिवर कहां बहती है। Then Orang Asli, it is in Malaysia, Asia के अंदर। तो ये इस टाइप की ट्राइब्स होती है। वो जितने भी ट्राइब्स होती है, these are the hunter and food gatherer. ये हंट करते हैं और फूड को गैदर करते हैं। फूड की कोई दिक्कत नहीं होती। यहां पर बड़ी बड़ी नदियां हैं जो कि मछलियों से भरी होती है। उसके बाद कई सारे जानवर यहां पर खाने के लिए मिल जाते हैं, जैसे वाइल्ड बोर, जंगली सुअर जिसे बोलते हैं, हिरण मिल जाता है, छोटे छोटे बंदर मिल जाते हैं। तो ये ट्राइब सिर्फ इन्हीं को खाते हैं। दूसरा, यहाँ पर कई सारे फ्रूट्स भी मिल जाते हैं इक्वेटोरियल फॉरेस्ट के अंदर, तो उन सबको खाकर ट्राइब्स अपना जीवन व्यापन करता है। अब यहाँ पर जो सबसे बेस्ट परफॉर्म की जाती है उसे मैंने कहा था आपको झूम कल्टीवेशन। फॉरेस्ट को साफ करेंगे, क्लियर करेंगे और वहां पर नई खेती करेंगे जिसे हम झूम कल्टीवेशन कहते हैं। और इसके बारे में जब हम एग्रीकल्चर पढ़ेंगे इंडियन ज्योग्राफी के अंदर, वहां फिर से बात करेंगे झूम कल्टीवेशन क्या होता है, ठीक है। नेक्स्ट, यहां पर कोकोआ ट्री लगाया जाता है। कोकोआ ट्री जब से ब्रिटिशर्स ने इन लोगों को गुलाम बनाया था तो ब्रिटिशर्स इन चीजों को लेकर आए थे, तो कोकोआ ट्री यहां पर लगाया जाता है जिसको यूज किया जाता है in the like a raw material in chocolate industry. जो चॉकलेट की इंडस्ट्री होती है उसमें कोकोआ को रॉ मटेरियल के लिए यूज किया जाता है। ये जो कोकोआ प्लांट होता है ये सिर्फ हाई टेम्परेचर और हाई रेनफॉल वाले एरिया के अंदर ही लगता है और ये एरिया उसके लिए सूटेबल है। नेक्स्ट, नेट टिम्बर इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। यूपीएससी यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन की मेंस में ये क्वेश्चन पूछा था कि इक्वेटोरियल रीजन जहां पर इतने बड़े-बड़े जंगल होते हैं फिर भी वो टिम्बर को इंपोर्ट क्यों करते हैं, मतलब दूसरे देश से लकड़ियों को क्यों मंगवाते हैं? वो दूसरे देश से लकड़ियां इसलिए मंगवाते हैं क्योंकि बेटा ये जो रीजन होता है इस रीजन के अंदर हमने क्या पढ़ा था, मल्टीपल स्पीसीज। दो एकड़ के एरिया के अंदर हमें दो लाख अलग-अलग प्लांट मिल जाएंगे। अगर आपको फर्नीचर बनाना है तो आप फर्नीचर बनाना है तो ऐसा थोड़ी ना है कि आप फर्नीचर का बॉटम किसी और पेड़ से बना दोगे और उसमें टिकने का किसी और पेड़ से, आप पूरा एक ही पेड़ से बनाओगे। अब यहां पर क्या अलग-अलग पेड़ है तो एक पेड़ तो आपको पास मिल जाएगा, उसी वेराइटी का दूसरा पेड़ ढूंढने के लिए और जंगल के अंदर जाना पड़ेगा। तो इसलिए क्या होता है, मल्टीपल स्पीसीज के कारण यहां पर फर्नीचर बनाने के लिए, दूसरी चीजों के लिए इंडस्ट्रीज डेवलप नहीं हो पाती, जिसे हम लंबरिंग इंडस्ट्री बोलते हैं। इसलिए जो इक्वेटोरियल जंगल के जो लोग होते हैं that are the net timber importer. Next, tropical monsoon type climate, ठीक है। अब ट्रॉपिकल मानसून टाइप क्लाइमेट की बात करेंगे जो कि इंडिया के अंदर भी मिलता है। यही क्लाइमेट मिलता हमें ऑस्ट्रेलिया के अंदर, साउथ अमेरिका के भी कुछ पार्ट में मिलता है, कुछ हमें लैटिन अमेरिका के पास मिलता है और कुछ अफ्रीका की ईस्टर्न कोस्ट पर। तो ये होता है हमारा ट्रॉपिकल मानसून टाइप क्लाइमेट। इसकी लोकेशन है five degree to thirty degree, five degree north से थर्टी डिग्री नॉर्थ और साउथ दोनों तरफ मिलता है ट्रॉपिकल मानसून टाइप क्लाइमेट। ये आता है ऑनशोर विंड से। ऑनशोर का मतलब होता है समुद्र से आने वाली हवाएं।
हवा, मतलब वो विंड जो कि समुद्र से जमीन की तरफ आती है, अपने साथ पानी लेकर आती है, उन्हीं को ऑनशोर विंड कहा जाता है। और ऑफशोर विंड किसे कहा जाता है? जो जमीन से समुद्र की तरफ जाती है, मतलब land breezes are offshore wind and sea breezes are onshore winds. ये याद रखना आप, ठीक है। ये कहां कहां मिलता है? ट्रॉपिकल मानसून टाइप क्लाइमेट देखने को मिलता है हमें इंडियन सबकॉन्टिनेंट के अंदर, बर्मा के अंदर, थाईलैंड के अंदर, लाओस, कंबोडिया एंड ऑस्ट्रेलिया, इन जगह पर हमें देखने को मिलता है ट्रॉपिकल मानसून टाइप क्लाइमेट। यहां पर बारिश होती है 200 से 250 सेंटीमीटर। वर्ल्ड की हाईएस्ट रेनफॉल आप सभी लोग ऑलरेडी जान चुके हो, बट एक बार और जान लो, चेरापूंजी मौसिनराम जो कि इंडिया के मेघालय राज्य के अंदर है, जहां पर विश्व की सबसे ज्यादा बारिश होती है, तो वो इस ट्रॉपिकल मानसून के अंदर आता है। यहां पर टेम्परेचर होता 18 डिग्री मंथली टेम्परेचर, जिसमें से 30 से 45 डिग्री तक तापमान चला जाता है गर्मी में, और वहीं विंटर में यहाँ का टेम्परेचर होता है 15 टू 30 डिग्री। वेजिटेशन की बात करें तो यहां पर मिलते हैं डेसिडियस फॉरेस्ट। यहां पर कैसे मिलते हैं? Deciduous forest. डेसिडियस को हिंदी में बोला जाता है उष्णकटिबंधीय पर्णपाती जंगल, मतलब वो पेड़ जो कि साल में एक बार अपनी पत्तियां गिरा दे, उन पेड़ों को कहा जाता है डेसिडियस फॉरेस्ट। तो इंडिया के अंदर डेसिडियस फॉरेस्ट मिलते हैं जो साल में एक बार अपनी पत्तियां झड़ा देते हैं। बट इक्वेटर के जो जंगल होते हैं वो एवरग्रीन फॉरेस्ट होते हैं, है ना। इक्वेटोरियल जो फॉरेस्ट थे जिस इससे पहले हमने पढ़े वो सब एवरग्रीन फॉरेस्ट थे। तो मुझे एक बात बताइए, क्या एवरग्रीन फॉरेस्ट कभी अपने पत्तियां नहीं झाड़ते? इस बात को आप कमेंट करके बताना कि क्या इनकी पत्तियां जो एक पत्ती पैदा हो गई क्या साल भर वही रहेगी, क्या वो बड़ी होती जाएगी, क्या वो छोटी होती जाएगी, या उसी साइज के साथ हमेशा रहेगी, या टूट के गिर जाएगी? जो भी इसका आंसर होगा अपनी अपनी समझ के अनुसार। सही आंसर तो मैं अगले लेक्चर के अंदर बता दूंगा, बट जो आंसर आपको समझ में आए कि एवरग्रीन फॉरेस्ट हमेशा हरे क्यों रहते, वो आप एक बार कमेंट करके जरूर बताइएगा। दूसरी यहां पर स्पीसीज मिलती टीक, मतलब सागवान, बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा साल, यूकेलिप्टस एंड बबूल, इस तरह के जो ट्रीज है इन जंगलों के अंदर मिलते हैं। एंड हार्डवुड इंडस्ट्री यहां पर बहुत बढ़िया तरीके से डेवलप होती है, मतलब वो इंडस्ट्री जो कि फर्नीचर बनाने के काम आती है, लंबरिंग में आती है, पेपर बनाने के काम आती है, न्यूज़पेपर, वो इंडस्ट्रीज इस ट्रॉपिकल एरिया के अंदर अच्छी तरीके से डेवलप होती है। ये जो पेड़ देख रहे हो आप, ये हमारे देश के सारे जंगलों की धरोहर कही जाती है। ये पेड़ है सागवान के। बेटा सागवान जंगल का सोना है। एक बार घर में लगा लोहा सड़ जाए, बट सागवान के पेड़ कई सौ साल तक चलते, कभी खराब नहीं होती। ये पेड़ इतने कड़वे होते कि इनको कीड़ा इतनी आसानी से नहीं खा पाता। मध्य प्रदेश के जंगलों में लाल मिट्टी पर बड़े बड़े सागवान के पेड़ यहां के फॉरेस्ट की शान है। ये देख रहे हो, ये these are the सागवान फॉरेस्ट। और ये जो फॉरेस्ट होते हैं इनके पत्ते इतने बड़े-बड़े होते हैं कि अगर आप दो पत्तों को रख लो तो कितनी तेज बारिश आ जाए आप भीगने से बच जाओगे। ये होते हैं सागवान के जंगल जो कि मिलते हैं सेंट्रल इंडिया के अंदर। और ये जो सागवान होते हैं इन सागवान की ड्यूरेबिलिटी बहुत ज्यादा होती है। ये साल में एक बार अपनी पत्तियां गिरा देते हैं, इसलिए इनको ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट की कैटेगरी के अंदर रखा गया है। यहां पर मिलने वाली ट्राइब्स और एग्रीकल्चर एक्टिविटी की बात करते हैं तो ऐसे एरिया जहां पर बारिश बहुत ज्यादा होती है, जैसे हमारा नॉर्थ ईस्ट हो गया, दूसरा गंगा यमुना के जो मैदान है, इंडस के मैदान है, और दूसरा ब्रह्मपुत्रा के मैदान है, नॉर्दर्न प्लेन्स ऑफ इंडिया, इस एरिया के अंदर पेडी कल्टीवेशन होता है, मतलब राइस की फसल लगाई जाती है। जहां पर बारिश थोड़ी ज्यादा हो, जहां पर पानी आसानी से मिल जाए, वहां पर लगाई जाती है क्या, राइस। दूसरा यहां पर वीट हमारे देश का स्टेपल फूड है, कई ज्यादा लोग जो है गेहूं की रोटी खाते हैं, वीट। उसके बाद ज्वार जिसे सोरगम भी बोलते हैं, फिर मस्टर्ड, सोयाबीन एंड पल्सेस, इनकी खेती की जाती है मानसून टाइप क्लाइमेट वाली कंट्री के अंदर। और कैश क्रॉप में कौन सी होती है, इंडिया की बात करूं तो जूट का प्रोडक्शन सबसे ज्यादा होता है बेटा वेस्ट बंगाल में। वेस्ट बंगाल में याद रखना, जो पश्चिम बंगाल है वहां पर जूट का कल्टीवेशन सबसे ज्यादा होता है। चाय का कल्टीवेशन कहां होता है? चाय का कल्टीवेशन होता है आसाम, और coffee Karnataka and sugar cane Uttar Pradesh, Maharashtra. In area के अंदर इन चीजों का कल्टीवेशन बहुत ज्यादा होता है। इसमें से कॉफी और टी जो है इनको कहां लगाया जाता है? कॉफी और टी एक ऐसी क्रॉप है जिसको ऊंचाई पर लगाना पड़ता है, जहां पर बहुत ज्यादा बारिश की भी जरूरत हो बट पानी ज्यादा टाइम तक ना रुका रहे। तो जैसे जो स्लोपिंग एरिया होते हैं, जो स्लोप्स होते हैं माउंटेन के, इन स्लोप्स के ऊपर लगाया जाता है कॉफी के और टी के प्लांट को, ताकि बारिश भी हो तो पानी बहकर निकल जाए। तो इसीलिए टी और कॉफी जो होती है टेरेन एरिया के अंदर लगाई जाती है। यहां पर मिलने वाली ट्राइब्स, इंडिया के अंदर सबसे ज्यादा जो ट्राइब मिलती है वो है गोंड ट्राइब। गोंड ट्राइब जो है नेचुरली अगर बात करें नेचुरली तो नर्मदा नदी के दक्षिण में जो ट्राइब्स मिलती है वो है गोंड, और नर्मदा नदी के उत्तर में जो ट्राइब्स मिलती है वो ट्राइब है भील ट्राइब। और ये इंडिया का मैप है, पेनिनसुलर इंडिया का, यहां से नर्मदा रिवर बहती है। तो नर्मदा के साउथ में जो मेजोरिटी में मिलते हैं वो होते हैं गोंड, और नर्मदा के उत्तर में जो मिलते हैं पास पास में, नर्मदा के दोनों किनारे की बात कर रहा हूं बस, ओवरऑल इंडिया की बात नहीं कर रहा हूं क्योंकि गोंड यहां भी मिलते हैं। तो नर्मदा के उत्तर जो मिलते हैं वो होते हैं भील ट्राइब, ठीक है। उसके बाद next Baiga tribe, Santhal tribe, मुंडा ट्राइब, सोलिगा ट्राइब जो कि वेस्टर्न घाट के अंदर मिलती है, कोरकू ट्राइब, सहरिया ट्राइब, कोल, कुक्की मणिपुर की ट्राइब है, थरू ट्राइब उत्तराखंड में है, चुटिया ट्राइब उत्तराखंड के अंदर है, उसके बाद है तो भारिया ट्राइब, चुटिया ट्राइब उत्तराखंड और आसाम के अंदर है, और भारिया ट्राइब जो कि मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले के अंदर एक जगह है पातालकोट, उस पातालकोट के अंदर मिलती है जो ट्राइब, उसे कहा जाता है भारिया ट्राइब। ये प्रिमिटिव पीपल्स हैं जो कि कभी आज तक सभ्यता के कांटेक्ट में नहीं आए, ना सिविलाइजेशन से इनका कोई लेना देना है, ना कभी लोगों से बातचीत होती, उसी खाई के अंदर ये लोग रहते हैं। तो this is the Bharia tribe. तो इस टाइप की ट्राइब मिलती है ट्रॉपिकल मानसून टाइप क्लाइमेट के अंदर। अब देखो बेटा, हमने क्या कवर कर लिया, इक्वेटर कवर कर लिया, मानसून कवर कर लिया। अब हम चलेंगे सूडान टाइप क्लाइमेट की तरफ, जिसे सूडान सवाना या फिर ट्रॉपिकल ग्रासलैंड भी कहा जाता है। तो very important topic, Sudan type climate मिलता, सबसे बढ़िया मिलता है ये सूडान के अंदर, इसीलिए इसको नाम दे दिया सूडान टाइप क्लाइमेट। सूडान एक साउथ अफ्रीका की कंट्री है, बाकी ये मिलता है साउथ अमेरिका में और अफ्रीका एंड ऑस्ट्रेलिया, इन जगह पर मिलता है ये, यहां पर, यहां पर, this one and that one. Australia के अंदर भी मिलता है, अफ्रीका के अंदर भी मिलता है। आपको पता है ये कौन सा एरिया छोड़ा हुआ है हमने, this one is our equatorial region, जिसे हम थोड़ी देर पहले पढ़ के आए थे, कॉन्गो बेसिन। तो उसको छोड़ने के बाद जो मिलते हैं, this is the savanna type grassland. Savanna type grassland जो होता है, ये बड़े बड़े ऊंचे घास के मैदान होते हैं। यहां पर बारिश थोड़ी कम होती है तो पेड़ नहीं बन पाते, बट घास के मैदान होते हैं। यहां पर वर्ल्ड के बड़े बड़े जानवर देखने को मिलेंगे आपको। बड़े बड़े नेशनल पार्क है, मसाई मारा नेशनल पार्क आपने अगर कभी सुना हो तो, जो कि केनिया के अंदर है। यहां पर सफारी कराई जाती है, इसे बोला जाता है बिग गेम कंट्री या फिर park land country. Big game country इसलिए बोला जाता है क्योंकि यहां पर आप पैसे देकर हंट कर सकते हो। आपने न्यूज सुन, में सुनी होगी कि गर्लफ्रेंड ने अपने बॉयफ्रेंड को चौदह फरवरी के दिन जिराफ का गिफ्ट दिल किया, जो जिराफ का दिल था उसे गिफ्ट में दिया। समझ रहे हो ये कि जो जिराफ था उसे हंट किया, उसका दिल निकाला और अपने बॉयफ्रेंड को दिया गिफ्ट के तौर पर। तो ये कैसे हुआ? मतलब सारी दुनिया आज जानवरों को बचाने में लगी हुई है और आप हंट कर रहे हो। आपका मोटिव कुछ भी हो, आपको किसी को भी देना, बट आप हंट कर रहे हो, ये कितना गलत है। बट ऐसा बोला जाता है कि इस एरिया के अंदर, ये जो अफ्रीका होता है, अफ्रीका के अंदर कई सारी कॉन्जर्वेंसीज बनी हुई है जहां पर बूढ़े जानवरों को रखा जाता है और उन्हें बूढ़, उन बूढ़े जानवरों को मारने के लिए आपको गन दे दी जाती है और आप चाहो तो उनको मार सकते हो, बट आपको लमसम अमाउंट पे करना पड़ेगा। अगर सपोज करो एक बूढ़ा लायन है, लायन बहुत मिलते हैं अफ्रीका के अंदर, उसे आपने गन से मारा और आपने दस लाख रुपए दिए उसको मारने के, तो वो जो दस लाख रुपए आएंगे उन दस लाख रुपए से बाकी के जो लायन है उनके वेलफेयर में लगाए जाएंगे। ऐसा अफ्रीका के अंदर माना जाता है कि जो एनिमल होते हैं जो कि बूढ़े हो जाते हैं, जिनका मरना तय होता है, उनको आप हंट भी कर सकते हो और उस हंटिंग से जो पैसा आएगा उस हंटिंग से आने वाले पैसे को भी हम एनिमल वेलफेयर के अंदर लगा देंगे। That's why this country is known as big game country. यहां पर कई सारे लोग आते हैं हंटिंग के लिए। नेक्स्ट, ये मिलता कहां कहां पर है? साउथ अमेरिका के अंदर मिलता है दिस वन। यहां पर एक ओरिनोको रिवर बहती, बहती है, तो इसलिए यहां पर जो मिलता है that is the Orinoco basin. Orinoco basin के अंदर जो मिलता है दैट वन इज लानोस। बेटा बहुत इंपॉर्टेंट है ये नाम लानोस, हमारी एग्जाम ने पूछा हुआ है एनडीए ने कि लानोस ग्रासलैंड जो होती है, ग्रासलैंड ट्रॉपिकल ग्रासलैंड कहां मिलती है, तो लानोस मिलती है कहां पर हमें? ओरिनोको बेसिन के अंदर साउथ अमेरिका में। दूसरी ब्राजीलियन हाईलैंड पर कौन सी ग्रासलैंड मिलती है, तो यहां पर मिलती है हमको कॉम्पोस। कॉम्पोस ब्राजील में कॉम्पोस और ओरिनोको में लानोस ग्रासलैंड मिलती है। और वहीं अफ्रीका के अंदर जो मिलती है दैट इज सवाना। अफ्रीका के अंदर जो ग्रासलैंड मिलती है दैट वन इज सवाना, और वही ग्रासलैंड ऑस्ट्रेलिया मिलती है डाउन। तो ये ग्रासलैंड वर्ल्ड के अलग-अलग एरिया के अंदर मिलती है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। हमें पूरे चैप्टर के अंदर आप बहुत सारी चीजें भूल जाओगे, मेरे को कोई दिक्कत नहीं, बट ये ग्रासलैंड के नाम आपको याद होने चाहिए। एक बार और रिवाइज करेंगे। साउथ अमेरिका के अंदर ओरिनोको बेसिन में जो मिलती है दैट इज लानोस, और ब्राजीलियन बेसिन में जो मिलती है दैट इज कॉम्पोस। अफ्रीका के अंदर मिलती है सवाना और ऑस्ट्रेलिया के अंदर मिलती है डाउन। अब यहां की हम बात करते हैं क्लाइमेटिक कंडीशन के बारे में। क्लाइमेटिक कंडीशन में पहले देखते हैं प्रेसिपिटेशन। इस एरिया के अंदर प्रेसिपिटेशन होता है 80 टू 160 सेंटीमीटर। दूसरा, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर का जो सवाना है, सवाना दोनों हेमिस्फीयर में मिलता है, सदर्न हेमिस्फीयर में भी और नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में हेवी रेनफॉल होती है मई टू सितंबर, और वहीं सदर्न हेमिस्फीयर में होती है अक्टूबर से मार्च के बीच में। यहां का जो टेम्परेचर होता है, temperature is more than 18 degree, days are hot and nights are cold. यहां के दिन गर्म होते हैं और रातें ठंडी होती है। वेजिटेशन की बात करें तो यहां पर बड़ी बड़ी घास मिलती है, ऊंची ऊंची, ठीक है, ये ग्रासेस होती, यहां पर पेड़ कम होते, घास बहुत ज्यादा होती है, और जो पेड़ होते हैं वो ब्रॉड ट्रंक होते हैं, अमले, अम्ब्रेला शेप के अंदर, ताकि वो पानी को स्टोर करके रख ले अपने अंदर। तो यहां पर जो ग्रासलैंड मिलती जो ऊंची होती, होती है उन्हें एलिफेंट ग्रासलैंड भी बोलते हैं, मतलब इतनी बड़ी घास की जिसके अंदर हाथी तक छुप जाए, तो वो घासों के जंगल है सवाना टाइप क्लाइमेट, ठीक है। It is a ecotone, a very important term in geography and environment point of view. Ecotone क्या होता है? दो अलग-अलग इकोसिस्टम के बीच का जो एरिया होता है उस एरिया को हम बोलते हैं इकोटोन। देखो नीचे तो क्या था, इक्वेटर, और ऊपर है डेजर्ट। तो इक्वेटर जहां पर बहुत बारिश और डेजर्ट जहां पर बिल्कुल बारिश नहीं, जहां पर बिल्कुल वेजिटेशन नहीं, इन दोनों के बीच में जो घास मिलती है वो घास क्या हो जाएगा आपका ecotone. Ecotone is the area which found, which is the transitional zone between two ecosystem. दो अलग-अलग इकोसिस्टम के बीच का जो एरिया होता है, जैसे एक तरफ जमीन और दूसरी तरफ नदी, और दोनों के बीच का जो किनारा है वो किनारा है इकोटोन। ठीक है, तो ये एक इकोटोन की तरह काम करता है। यहां पर मिलने वाले कार्निवोर में आते हैं lion, tiger, hyenas, leopard and cheetah. ये यहां पर कार्निवोर के अंदर आते हैं। वही हर्बीवोर के अंदर यहां पर आते हैं zebra, antelope, giraffe, deer and elephant. ये सारी स्पीसीज इन जंगलों के अंदर मिलती है, क्योंकि यहां पर घास बहुत ज्यादा है तो हार्बीवोर भी बहुत मिलेंगे, और हार्बीवोर बहुत ज्यादा है तो कार्निवोरस भी बहुत मिलेंगे यहां पर। नेक्स्ट, यहां पर मिलने वाली ट्राइब्स। ट्राइब्स यहां पर मिलती है Maasai tribe and Hausa tribe. Maasai tribe are known to hunt the lion. Maasai tribe are known कि वो लायन का खाना चुरा कर ले आए। जब लायन हंट करते हैं और हंट करने में कई सारे लायन बैठकर जब खाते हैं उस मीट को, तो ये मसाई ट्राइब्स उनका खाना चुरा कर ले आते हैं। अब इसके रिगार्डिंग कई सारे यूट्यूब पर वीडियो डले हैं कि मसाई ट्राइब किस तरीके से लायन का खाना चुराते हैं, आप लोग चाहो तो यूट्यूब के अंदर इन्हें देख सकते हो। दूसरा, मसाई ट्राइब के पास ये जो है, ये है इनका एक एनिमल, मतलब इनकी एक गाय या फिर बैल, जिसे ये जेबू बोलते हैं। यहां पर क्या कर रहे, जो जेबू है उस जेबू के गले के अंदर यहां पर एक छोटा सा निशान बनाया जाता है, तीर लगाया जाता है, तो यहां से खून निकलता है और उसी खून को ट्राइब्स के लोग मिल बांट कर पी लेते हैं। एक बात याद रखना, ये हमेशा अपने जो डोमेस्टिक एनिमल है, अपना जो लाइव स्टॉक है, लाइव स्टॉक मतलब डोमेस्टिक एनिमल, उनकी बहुत इज्जत करते हैं। इनका प्राउड ही इनके एनिमल है, कभी भी अपने एनिमल को नहीं मारते। आपको यहां पर देखकर लग रहा होगा कि पिक्चर के अंदर वो इस एनिमल को मार रहे, बिल्कुल नहीं, वो इसके गले में एक सुई चुभा रहे जिससे यहां से खून आ जाएगा, इनका काम भी हो जाएगा, इनकी प्यास बुझ जाएगी और जो एनिमल है उसकी जो नस फूलती है चल चल कर, वो भी स्वेलिंग उसकी कम हो जाएगी। तो ये कभी भी अपने जानवरों को हंट नहीं करते हैं मसाई ट्राइब। दूसरी हाउसा ट्राइब। हाउसा जो ट्राइब होती है, these are the permanent agriculture settler. ये परमानेंटली एग्रीकल्चर करते हैं किसी एरिया के अंदर रुककर। ये मसाई ट्राइब की तरह एक जगह से दूसरी जगह मूव नहीं करते। ठीक है, तो ये यहाँ की इकोनॉमिक एक्टिविटी थी और ये थी मसाई ट्राइब और हाउसा ट्राइब। नेक्स्ट हम बात करते हैं ट्रॉपिकल डेजर्ट की। हमने क्या क्या देख लिया अभी तक? इक्वेटोरियल रीजन देख लिया, मानसून रीजन देख लिया और सूडान रीजन देख लिया, सवाना। अब हम बात करते हैं ट्रॉपिकल डेजर्ट की। ट्रॉपिकल डेजर्ट वर्ल्ड के जितने भी है जो ट्रॉपिकल एरिया के अंदर मिलते हैं वो कॉन्टिनेंट की वेस्टर्न साइड मिलते हैं। जितने भी ट्रॉपिकल डेजर्ट्स हैं वो ट्रॉपिकल डेजर्ट्स कॉन्टिनेंट की वेस्टर्न साइड पर ही मिलते हैं। क्यों? क्योंकि ट्रॉपिकल एरिया के अंदर विंड चलती ईस्ट टू वेस्ट। और जब वो ईस्टर्न साइड से वेस्टर्न साइड तक पानी लेकर जाती है तो वेस्टर्न साइड तक पहुंचते पहुंचते उसका पानी हो जाता खत्म और वहां पर डेजर्टिक कंडीशन डेवलप हो जाती। इसलिए ट्रॉपिकल एरिया के अंदर जितने भी डेजर्ट्स होते हैं वो कॉन्टिनेंट के वेस्टर्न साइड मिलते हैं। कुछ डेजर्ट की बात करते हैं, जैसे ग्रेट सहारा डेजर्ट, वर्ल्ड का सबसे बड़ा डेजर्ट है ये। दूसरा, दूसरा सबसे बड़ा नहीं बता रहा हूं, अब डेजर्ट्स के नाम बता रहा हूं। दूसरा इंडिया के अंदर जो मिलता है that is Thar desert. अब अरेबिया, अरेबियन जो पेनिनसुला है, अरेबियन पेनिनसुला के अंदर जो डेजर्ट मिलता है उसका नाम है रुबल खली। रुबल खली। अभी कल आईपीएल के अंदर मैच था between Chennai Super King and, uh, कौन सी टीम थी, विरा-, विराट कोहली की टीम। इन दोनों की टीम के बीच में जो मैच था उस मैच में आपने देखा होगा डस्ट स्टॉर्म आ गया था। क्यों? क्योंकि ये मैच कहां हो रहा है? ये मैच हो रहा है यूएई में, दुबई में। तो यहां पर जब वो डस्ट स्टॉर्म आ गया तो डस्ट स्टॉर्म आने के कारण कैसा आया होगा डस्ट स्टॉर्म? क्योंकि ये इस पेनिनसुला के अंदर है और ये पेनिनसुला डेजर्टिक पेनिनसुला है, तो यहां पर धूल की आंधियां बहुत चलती है, इसलिए कल के मैच में भी धूल आ गई थी। दूसरा डेजर्ट मिलता है ग्रेट विक्टोरियन डेजर्ट या फिर ग्रेट सैंडी डेजर्ट, ये मिलता है हमें ऑस्ट्रेलिया के अंदर। कालाहारी डेजर्ट मिलता है अफ्रीका के सदर्न टिप पर। पेटागोनियन डेजर्ट, सोनोरन डेजर्ट ये मिलता है Patagonian desert in South America, Sonoran desert in North America. तो ये जितने भी डेजर्ट्स हमने देखे सारे के सारे डेजर्ट कॉन्टिनेंट की वेस्टर्न साइड पर मिलते हैं। नेक्स्ट, यहां पर प्रेसिपिटेशन बिल्कुल कम होता है। डेजर्ट की कैरेक्टरिस्टिक ही ये होती है कि हाई टेम्परेचर लो प्रेसिपिटेशन। यहां पर बारिश होती है 25 सेंटीमीटर। वर्ल्ड का ड्राइएस्ट डे-, जो डेजर्ट है वो आटाकामा डेजर्ट है। आप लोगों को ऑलरेडी ये बात पता है, मुझे बताने की जरूरत नहीं है। आपने कमेंट में भी बताया था कि driest desert of the world is Atacama desert. यहां पर टेम्परेचर डे टाइम में 30 डिग्री के प्लस में होता है, बट रात में टेम्परेचर 10 डिग्री तक आ जाता है। इसलिए आपने सुना होगा कि दिन में तो डेजर्ट्स के अंदर इतनी गर्मी पड़ती है और रात में आग जलाकर बैठना पड़ता है। क्यों? क्योंकि जब हमने एल्बिडो पढ़ा था कि सूरज की रोशनी जब सैंड के ऊपर गिरेगी तो जल्दी से गर्म हो जाएगी, बट जैसे ही सूरज ढल जाएगा सैंड जल्दी से अपनी एनर्जी रिलीज कर देगी। एल्बिडो, एल्बिडो पढ़ा था हमने, पावर ऑफ रिफ्लेक्शन, जो भी एनर्जी उसने एब्जॉर्ब की फटाफट वो रिफ्लेक्ट कर देगी। 20 से 30% एल्बिडो होता है सैंड का, तो जैसे ही वो फटाफट एनर्जी रिलीज कर देगी तो क्या हो जाएगी, रात में वो ठंडी, और इस ठंडी रेत के ऊपर जब हवा चलेगी तो हवा इतनी ठंडी हो जाएगी, इतनी स्कॉर्चिंग होगी कि रातें यहां पर बहुत ही ठंडी होगी और दिन बहुत गर्म होंगे।
नेक्स्ट, यहां पर जो वेजिटेशन मिलता है वो पूरा होता है जेरोफाइट, ठीक है, ड्रोट रेजिस्टेंट, मतलब कि जो सूखे में भी रह सके ऐसे प्लांट्स यहां पर मिलते हैं, जैसे कि cactus, thorny bushes, long rooted wiry grasses, मतलब एक वायर की तरह घासें होती है यहां पर, और कैक्टस तो मिलते ही है डेजर्ट के अंदर। यहां पर मिलने वाली ट्राइब्स इंपॉर्टेंट है again, Bushman tribe. Bushman tribe मिलती है कालाहारी डेजर्ट के अंदर। ये बुशमैन ट्राइब के ही लोग हैं जो कि कंद फल की खोज करते हैं और कंद फल को खोज करने के बाद उसे घिसते हैं और उससे पानी निकालकर पी लेते, पानी निकालकर पी लेते हैं। कौन? बुशमैन। क्यों? क्योंकि डेजर्ट के अंदर अमृत क्या है? सिर्फ और सिर्फ पानी है। यही बुशमैन के अंदर और अलग टेक्टिक्स होती है पानी को पता करने की। ये बंदरों को बांधते हैं कई दिन तक अपने पास, उनको खाना खिलाते, उनको पानी नहीं देते, और जैसे बंदर को छोड़ते बंदर भगके जाते किसी एक ऐसे स्रोत की तरफ जहां पर पानी गिर रहा है, और जब उनका उनको फॉलो करते हैं बुशमैन, तो धीरे धीरे बुशमैन को भी उस स्रोत के बारे में पता चल जाता है। जब डेजर्ट के अंदर कभी हमें पानी मिल जाए तो उसे बोला जाता पयाला। डेजर्ट के अंदर जो छोटे छोटे पानी के पुल मिल जाते हैं ना, उनको बोला जाता है पयाला। तो यहां पर पयाला की खोज में बुशमैन निकलते हैं। बिंदु बिंदीबू ट्राइब मिलती है ऑस्ट्रेलिया के अंदर। तोरेक्स बढ़िया घोड़ा चलाते हैं ये, और ये मिलते हैं सहारा के अंदर। और गोबी में मिलते हैं मंगोल्स। जो मंगोल ट्राइब है वो गोबी डेजर्ट के अंदर मिलती है, जो कि मंगोलिया के अंदर आता है और चाइना के अंदर आता है। नेक्स्ट, यहाँ की इकोनॉमिक एक्टिविटी बहुत खास नहीं है। डेजर्ट के अंदर बहुत ज्यादा खेती नहीं की जा सकती क्योंकि यहाँ पर बारिश कम होती है। तो यहाँ पर डेट पाम एक फ्रूट होता है, आपने देखा भी होगा, इसमें भी दिख रहा है। डेट पाम को ये लोग खाते हैं, डेट पाम को, डेट पाम को ही ये एक्सपोर्ट करते हैं। नेक्स्ट, ठीक है, अब हमने क्या क्या देख लिया? अगेन इक्वेटर कंप्लीट हो गया, मॉनसून हो गया, सवाना सूडान टाइप हो गया और हॉट डेजर्ट्स हो गए। अब हम बात करते हैं मेडिटेरेनियन, स्टेपिस और चाइना टाइप क्लाइमेट के बारे में। ये climatic region क्या है और यहां पर क्या होता है, एक एक करके डिस्कस करते हैं, आगे बढ़ते हैं। पहले बात करते हैं मेडिटेरेनियन टाइप क्लाइमेट के बारे में। मेडिटेरेनियन टाइप क्लाइमेट वर्ल्ड के वेस्टर्न साइड मिलता है, मतलब इन एरिया के अंदर कॉन्टिनेंट्स के वेस्टर्न साइड पर मेडिटेरेनियन क्लाइमेट देखने को मिलता है। मेडिटेरेनियन क्लाइमेट कॉन्टिनेंट के वेस्टर्न साइड में देखने को मिलता है 30 डिग्री टू 45 डिग्री दोनों हेमिस्फीयर में। मतलब दोनों हेमिस्फीयर में ये जो जीरो डिग्री है, इस जीरो डिग्री से 30 to 45 degree north and south में वेस्टर्न साइड में देखने को मिलता है हमें मेडिटेरेनियन क्लाइमेट। और ये क्लाइमेट सबसे बढ़िया बनता है मेडिटेरियन मेडिटेरेनियन सी के अराउंड, जिसे भूमध्य सागर भी कहा जाता है, यहां पर बनता है। उसके बाद अफ्रीका के अंदर बनता है, ऑस्ट्रेलिया के अंदर बनता है। ऑस्ट्रेलिया में ये जगह है एडेलाइट, इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा है NDA ने कि सबसे बढ़िया विटिकल्चर, विटिकल्चर मतलब कि अंगूर को सड़ाकर दारू बनाना, तो विटिकल्चर सदर्न हेमिस्फीयर में कहां पर सबसे बढ़िया होता है? सो इट इज एडेलाइड। यहां पर क्या-क्या मिलता है, टेम्परेचर और प्रेसिपिटेशन की बात करते हैं। यहां पर टेम्परेचर 10 डिग्री तक होता है गर्म महीनों में, और जो ठंडे महीने होते हैं मतलब विंटर का सीजन होता है, वहां पर टेम्परेचर माइनस थ्री डिग्री तक पहुंच जाता है। प्रेसिपिटेशन यहां पर होता है 35 टू 90 सेंटीमीटर। प्रेसिपिटेशन हमेशा ठंड में होता है। सिरोको विंड एक लोकल विंड थी जो कि कराती है ब्लड रेन, बताया था मैंने। सिरोको विंड कहां से चलती थी? यहां से, सहारा से चलती थी और मेडिटेरेनियन सी के अंदर जाती थी, मॉइस्चर लेती थी, और मेडिटेरेनियन कंट्रीज के अंदर जो डस्ट की जो बारिश होती है, जो लाल कलर की होती है, उसलिए उसके कारण इसको कहा जाता था ब्लड रेन। तो सिरोको विंड यहां पर बारिश कराती है। और दूसरे यहां पर चलते हैं बेटा टेम्परेट साइक्लोन्स। ये टेम्परेट साइक्लोन कॉन्टिनेंट के वेस्टर्न साइड में बारिश कराते हैं। तो अब जितनी भी जगह हम पढ़ेंगे ऊपर वेस्टर्न साइड की, उनमें बारिश कराएंगे टेम्परेट साइक्लोन, जिनको हमने कल देखा था। जिन्होंने नहीं देखा वो एक बार और Lecture को देखना, टेम्परेट साइक्लोन की वहां पर मैंने बात की हुई है, ठीक है। तो रेनफॉल जो होता है अधिकतर रेनफॉल विंटर में होता है, टेम्परेट साइक्लोन से होता है। मैं यहां लिख देता हूं टेम्परेट साइक्लोन एंड वेस्टर्लीज से बहुत ज्यादा बारिश होती है। बाकी लोकल विंड्स भी यहां पर रेनफॉल करवा देती है। नेक्स्ट यहां के वेजिटेशन की बात करें, अब जो भी ट्रीज आएंगे, अब ये ठंडा इलाका आ गया है, यहां पर मिलने वाले ट्री नुकीली पत्तियों वाले पेड़ होते हैं, ये इस टाइप के पतली और नुकीली पत्तियां, इनको ये ऊंचे होते हैं बहुत बड़े, इनकी लीव्स बहुत ज्यादा बड़ी नहीं होती है, जैसे कि ओक, ओक के पेड़ मिलते इधर, यूकेलिप्टस मिलता है यहाँ, पाइन मिलता है, फर मिलता है और सिडार मिलते हैं। इस टाइप का वेजिटेशन देखने को मिलता है मेडिटेरेनियन टाइप ऑफ क्लाइमेट के अंदर। यहाँ की इकोनॉमिक एक्टिविटी की बात करें तो इसे वर्ल्ड का ऑर्चार्ड लैंड कहा जाता है। ठंडा होने के कारण, विंटर में बारिश होने के कारण यहां पर बहुत बढ़िया बढ़िया बगीचे डेवलप होते हैं। मतलब विश्व का जो बगीचों का जो रीजन है वो रीजन मेडिटेरेनियन रीजन को कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा। यहां पर सिट्रस फ्रूट मिलते हैं, सिट्रस मतलब खट्टे फ्रूट, जैसे कि orange, lemon, lime, citron and grapes. Grapes जो होते हैं, ग्रेप्स का 85% जो ग्रेप्स का प्रोडक्शन होता है वो जाता है विटिकल्चर के अंदर। विटिकल्चर मतलब कि ग्रेप्स का प्रोडक्शन करना, उनको फर्मेंट करना और बनाना वाइन। तो जितने भी ग्रेप्स का यहाँ प्रोडक्शन होता है उन ग्रेप्स के प्रोडक्शन का 85% वाइन प्रोडक्शन में जाता है, वाइन के बनाने के लिए। और सदर्न हेमिस्फीयर में जो वाइन का प्रोडक्शन होता है वो तो हमने देख ही लिया, एक बार बात भी कर ली जहां से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा हुआ है। सदर्न हेमिस्फीयर में वाइन का प्रोडक्शन होता है एडिलाइड के अंदर, जो कि ऑस्ट्रेलिया में है। अब नेक्स्ट क्लाइमेट की बात करते हैं। Next is steppe type climate. जैसे हमने टेम्परेट ट्रॉपिकल ग्रासलैंड देखी थी यहां पर, जिन्हें हमने सवाना देखा था, ऐसा का ऐसे ही टेम्परेट रीजन में जो ग्रासलैंड मिलती है उन्हें कहा जाता है स्टेपी टाइप क्लाइमेट। अलग-अलग एरिया के अंदर ये ग्रासलैंड अलग-अलग तरीके से मिलती है। ये मिलती है 30 टू 45 डिग्री पर, बट ये किसी भी सी बॉडी को टच नहीं करती है, ठीक है। ये कॉन्टिनेंट के बीच में मिलती है जहां पर रेनफॉल कंपैरेटिवली थोड़ी कम हो। ये again a very important topic हमारी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। जैसे कि पूछताछ जो ग्रासेस होती है वो मिलती है हंगरी के अंदर। हंगरी जो कि यूरोप में है, वहां पर जो घास मिलती है उनको लोकल लैंग्वेज में पूछताछ कहा जाता है। Prairies North America, Pampas Argentina and Uruguay, Canterbury New Zealand and Down Australia. बेटा ये नाम कुछ भी हो, ये नाम हमें नहीं भूलना है। Prairies North America, Pampas, Down, Pustas, steppes and down. Again ये यहां पर वेल्ड मिलती है, सवाना वेल्ड, और यहां पर डाउन मिलती है। तो ये जो ग्रासेस है, यहां से क्वेश्चन आते हैं मैच द कॉलम में। कई बार क्वेश्चन पूछे हुए हैं। अब यहां पर वो इनको मिसमैच करके दे देंगे और आपको बोलेंगे मैच द कॉलम बनाओ, सभी को मैच करो, तब आपको ये चीजें याद होना चाहिए। और वही जो हमने ट्रॉपिकल ग्रासलैंड में पढ़ा था कि सवाना अफ्रीका में मिलता है, लानोस पढ़ा था, कॉम्पोज साउथ अमेरिका के अंदर, डाउन पढ़ा था ऑस्ट्रेलिया के अंदर, वैसे के वैसे आपको ये टेम्परेट ग्रासलैंड के नाम भी याद रखना है। प्रेसिपिटेशन यहां पर कम होता है, 45 सेंटीमीटर होता है। मेरीटाइम इफेक्ट सदर्न हेमिस्फीयर में होता है। मेरीटाइम इफेक्ट मतलब समुद्र का इफेक्ट, तो सदर्न हेमिस्फीयर में तो समुद्र के पास होने के कारण यहाँ पर थोड़ा सा समुद्र का इफेक्ट मिल जाता है, मतलब टेम्परेचर बहुत ज्यादा और बहुत कम नहीं होता, मॉडरेट रहता है। बट नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के अंदर ऐसा नहीं होता, क्योंकि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में टेम्परेट ग्रासलैंड कॉन्टिनेंट के बीच में होती है, जहां पर समुद्र का इफेक्ट नहीं होता है। तो मैं यहां पर लिखा हुआ हमको मेरीटाइम इन्फ्लुएंस सदर्न हेमिस्फीयर में होता है, उसके कारण सदर्न हेमिस्फीयर में बारिश ज्यादा होती है और घास अच्छी पैदा होती है। वहीं नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ग्रासेस थोड़ी छोटी पैदा होती है। ठीक है, टेम्परेचर की बात करें तो समर और विंटर का जो टेम्परेचर है उसमें बहुत डिफरेंस होता है। क्यों? क्योंकि ये किसी भी समंदर के पास नहीं है जहां पर टेम्परेचर में अंतर ना हो। ठीक है, समर में टेम्परेचर 18 डिग्री टू 20 डिग्री तक रहता है। वेजिटेशन की बात करें तो वेजिटेशन में यहां पर पेड़ नहीं होते, सिर्फ और सिर्फ घास होती है। ये देख रहे हो आप घास के मैदान, इस टाइप की घास होती है और यहां पर बहुत न्यूट्रियस घास होती है जिसको बोला जाता है अल्फा अल्फा।
ये आपको याद रखना है। अल्फा अल्फा घास यहां पर क्यों मिलती है? क्योंकि बारिश बहुत तेज नहीं होती यहां पर, टोरेंशियल मूसलाधार बारिश नहीं होती, यहां पर छोटी छोटी ड्रिजलिंग के फॉर्म में बारिश होती है। तो उस बारिश के कारण यहां पर जो घास मिलती है that is alfalfa grassland. और यहां की इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या है? लाइव स्टॉक, मतलब domestication of animal, domestication of animal, जानवरों को रखना दूध के लिए, मीट के लिए। क्यों रख पाएंगे? क्योंकि यहां पर घास अच्छी है, तो चराने के लिए मैदान है। यही तो जगह है जहां से आर्यंस इंडिया के अंदर आए थे, जो आपने हिस्ट्री के अंदर पढ़ा होगा इन्वेजन ऑफ आर्यन, तो वही आर्यन इसी स्टेपी रीजन से आए थे। तो यहां पर क्या है, अल्फा अल्फा ग्रासेस मिलती है जो कि एनिमल के डोमेस्टिकेशन के लिए बहुत बढ़िया है। अगर एनिमल का डोमेस्टिकेशन होगा तो यहाँ पर डेयरी इंडस्ट्रीज बहुत फ्लरिश करेगी, उसके बाद यहाँ पर मीट इंडस्ट्रीज भी होगी। दूसरा जो प्रेरीज है जो नॉर्थ अमेरिका के अंदर है उसे बोला जाता ग्रेनरीज ऑफ द वर्ल्ड। यहां पर वीट का कल्टीवेशन बहुत ज्यादा होता है, W H E A T, wheat, wheat मतलब गेहूं, तो गेहूं का प्रोडक्शन यहां पर ज्यादा होता है, कुछ और मत समझना। नेक्स्ट यहां पर जो ट्राइब्स मिलती है that is the Kyrgyz and Kazakh. Kyrgyz tribe Kyrgyzstan के अंदर मिलती है और कजाक ट्राइब कजाकिस्तान के अंदर मिलती है। ये लोग अपने हाथ में हॉक रखते हैं, बाज, वो बाज बंधा होता है रस्सी से और बाज को उड़ा देते हैं। जब बाज उड़कर जाता है तो सामने कोई रोडेंट हो, चूहा हो और बड़ा सा खरगोश है, उसे पकड़ लेता है। फिर जैसे वो उसको पकड़ के घायल कर देता है, ये ट्राइबल लोग पास में जाते हैं, उस रस्सी से बंधे हुए बाज को खींच लेते हैं और फिर वहां जाकर उससे खरगोश और चूहा छीन लेते हैं। तो ये स्टेपिस के अंदर मिलते हैं। नेक्स्ट चाइना टाइप क्लाइमेट। अब हमने क्या क्या देख लिया, स्टेपिस कंप्लीट हो गया, पहले मेडिटेरेनियन देख लिया, फिर स्टेपी देख लिया, अब हम बात करते हैं चाइना टाइप क्लाइमेट की। मेडिटेरेनियन टाइप क्लाइमेट कॉन्टिनेंट के वेस्टर्न साइड मिलता है, चाइना टाइप क्लाइमेट कॉन्टिनेंट के ईस्टर्न साइड मिलता है। ठीक है, 20 टू 35 डिग्री नॉर्थ और साउथ में मिलता है कॉन्टिनेंट की ईस्टर्न कोस्ट पर, दोनों हेमिस्फीयर में। ये नॉर्थ अमेरिका में जो मिलता है उसे गल्फ टाइप क्लाइमेट कहा जाता है, एशिया में जो मिलता है उसे चाइना टाइप कहा जाता है, और ऑस्ट्रेलिया, साउथ अमेरिका और South Africa, South Africa and South America में जो मिलता है वो होता है नताल टाइप क्लाइमेट। यहां पर प्रेसिपिटेशन की हम बात करें तो प्रेसिपिटेशन यहां पर 60 टू 150 सेंटीमीटर होता है, यूनिफॉर्म होता है, साल भर बारिश होती है, क्योंकि समर में तो मानसून से बारिश होगी सही, और जब विंटर का टाइम आएगा या फिर समर और विंटर के बीच का जो गैप आएगा उसमें चाइना टाइप क्लाइमेट में कौन से साइक्लोन आएंगे, यहां पर आएंगे टाइफून्स। तो टाइफून्स यहां पर बारिश करवाएंगे, इसलिए लगभग साल भर चाइना टाइप क्लाइमेट के अंदर बारिश होती रहती है। टेम्परेचर यहां पर विंटर मंथ में 4 डिग्री होता है और समर में यहां टेम्परेचर पहुंच जाता है 25 डिग्री, मतलब टेम्परेचर बहुत ज्यादा और बहुत कम नहीं होता, मॉडरेट होता है। वेजिटेशन की अगर बात करें तो वेजिटेशन यहां पर लग्जरिएंट होता है। साल भर बारिश होने के कारण यहां पर पाइन और साइप्रसेस के ट्रीज मिलते हैं जो कि सॉफ्ट वुड ट्रीज है। सॉफ्ट वुड ट्रीज क्या होते हैं इनकी बात हम आगे करेंगे। यहां पर One third production of rice world का होता है चाइना के अंदर। बट क्योंकि चाइना की पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है तो चाइना क्या करता है, एक्सपोर्ट नहीं करता, जो भी प्रोड्यूस करता है उस प्रोडक्शन का कंजप्शन भी चाइना कर लेता है। एग्रीकल्चर, यहां पर दूसरी जो गल्फ कंट्रीज है वहां पर कॉटन, कॉटन अच्छे से पैदा होता है, टोबैको अच्छे से पैदा होता है, कॉर्न अच्छे से पैदा होता है। यहां पर मैं कॉटन के साथ लिख देता हूं टोबैको, कॉर्न मतलब मक्का, इनका प्रोडक्शन गल्फ कंट्रीज के अंदर बहुत बढ़िया ढंग से होता है। ठीक है, अब एक बार और हम हमारे इस नक्शे की तरफ देखेंगे। वेट इक्वेटोरियल हो गया, मानसून टाइप क्लाइमेट हो गया, सूडान टाइप का क्लाइमेट कंप्लीट जिसे हम सवाना ग्रासलैंड भी बोलते हैं, डेजर्ट टाइप क्लाइमेट भी हो गया, उसके बाद मेडिटेरेनियन टाइप क्लाइमेट जो कि कॉन्टिनेंट की वेस्टर्न साइड मिलता है, ये ईस्ट साइड है बेटा और ये है वेस्टर्न साइड, तो जो कॉन्टिनेंट के वेस्टर्न साइड मिलता है वो मेडिटेरेनियन टाइप हो गया। फिर दोनों के बीच में जो मिलता है स्टेपिस ग्रासलैंड हो गया, जिसमें हमने प्रेरीज की बात करी, कैंटाबरी की बात करी, पुस्टाज की बात करी, तो वो हो गया स्टेपिस। फिर आ गया चाइना टाइप क्लाइमेट जो कि कॉन्टिनेंट के ईस्टर्न साइड में होता है। चाइना टाइप क्लाइमेट को साउथ अमेरिका के अंदर नताल बोलते हैं और वहीं नॉर्थ अमेरिका के अंदर गल्फ टाइप क्लाइमेट भी बोलते हैं। तो यहां तक अब हमने कंप्लीट कर लिया। अब हम अगेन स्टार्ट करेंगे यहां से ब्रिटिश टाइप क्लाइमेट से, फिर देखेंगे कॉन्टिनेंटल टाइप या फिर साइबेरियन टाइप और फिर कैनेडियन टाइप या फिर लॉरेंशियन टाइप, और हम आ जाएंगे परमानेंटली फ्रोजन रीजन की तरफ। तो इस क्रोनोलॉजी को बनाते हुए चलो, आपको कुछ समझने में दिक्कत नहीं होगी। इक्वेटोरियल 10 डिग्री तक, 30 डिग्री तक मिलता है हमें ट्रॉपिकल रीजन जिसके अंदर तीन आएंगे, 45 डिग्री तक मिलता है वो टेम्परेट रीजन होता है उसके अंदर भी तीन आएंगे। अब ये हो जाएगा कूल टेम्परेट रीजन जो कि 65 तक मिलेगा, और इसी 65 के बाद हम पहुंच जाएंगे 90 डिग्री तक जो कि आर्कटिक पोलार रीजन होगा। तो स्टार्ट करते हैं ब्रिटिश टाइप क्लाइमेट से। ब्रिटिश टाइप क्लाइमेट भी कॉन्टिनेंट के वेस्टर्न साइड होता है, जैसा कि यहां पर हमने देख रखा है। ब्रिटिश टाइप क्लाइमेट कॉन्टिनेंट के वेस्टर्न साइड पर होता है, मेडिटेरेनियन क्लाइमेट के ऊपर, मतलब मेडिटेरेनियन क्लाइमेट के नॉर्थ में मिलता है ब्रिटिश टाइप क्लाइमेट। और सबसे बढ़िया ये डेवलप होता है ब्रिटेन के अंदर, साउथ अमेरिका के अंदर और ऑस्ट्रेलिया की सदर्न टिप पर। यहां पर टेम्परेचर बिल्कुल कम होता है, 5 डिग्री होता है विंटर में और 15 डिग्री होता है समर में। ठीक है, विंटर में भी टेम्परेचर बहुत कम नहीं होता और समर में भी टेम्परेचर बहुत ज्यादा नहीं होता। तो ये क्या, एक मॉडरेट क्लाइमेटिक कंडीशन बन गई। और जो मॉडरेट क्लाइमेटिक कंडीशन है ये काम करने के लिए बहुत अच्छी कंडीशन होती है। जैसे अगर इक्वेटर की बात करें तो इक्वेटर पर क्या उमस ही उमस होती है, बारिश ही बारिश होती है, तो वहां पर क्या मेंटल स्ट्रेस होता है। वहीं ब्रिटिश टाइप क्लाइमेट की बात करें तो यहां पर बहुत गर्मी भी नहीं होगी, बहुत ठंड भी नहीं होगी, बारिश भी साल के कुछ ही दिनों में होगी। तो ये एरिया जो होते हैं ये काम करने के लिए, दिन भर वर्क करने के लिए बहुत बढ़िया कंट्रीज मानी जाती है।
नेक्स्ट यहां पर प्रेसिपिटेशन की बात करें तो जो सबसे ज्यादा प्रेसिपिटेशन होता है वो होता है ठंड में, और जो प्रेसिपिटेशन होता है वो प्रेसिपिटेशन बेटा किन साइक्लोन से होता है? फ्रंटल साइक्लोन, जिसे हम टेम्परेट साइक्लोन भी कहते हैं। और दूसरा यहां पर वेस्टर्ली विंड्स के कारण भी हेवी रेनफॉल होती है। वेजिटेशन यहां पर मिलता है डेसिडियस फॉरेस्ट। डेसिडियस मतलब वो पेड़ जो कि साल में एक बार अपनी पत्तियां गिरा देते हैं। तो डेसिडियस ट्रीज के अंदर यहां पर मिलता oak, elm, ash, birch, beech and poplar. ये ट्रीज मिलते हैं हमें ब्रिटिश टाइप क्लाइमेट के अंदर। इकोनॉमिक एक्टिविटी की बात करें तो ब्रिटेन के अंदर इकोनॉमिक एक्टिविटी में सबसे ज्यादा होती है इंडस्ट्रियलाइजेशन। वर्ल्ड में इंडस्ट्रियलाइजेशन का दौर सबसे पहला इन्हीं कंट्रीज के बीच में आया था। ये जो कंट्री से यहीं पर आया था सबसे पहले इंडस्ट्रियलाइजेशन, जिसमें ब्रिटेन, नॉर्वे, ब्रिटिश कोलंबिया जैसी कंट्रीज आती है। और ये वर्ल्ड के पोर्श इलाके में से आते हैं जो कि सबसे अमीर और रईस एरिया है, क्योंकि यहाँ पर क्लाइमेटिक कंडीशन भी अच्छी है और लोग ऑलरेडी रिच है। दूसरा, यहाँ पर फिशिंग एक इंपॉर्टेंट एक्टिविटी होती है। एक जगह है जिसका नाम है डोगर बैंक, ब्रिटेन के पास में। यहां पर फिशिंग बहुत अच्छी से होती है। यहां पर वार्म करंट जाता है जिसका नाम है नॉर्वेजियन करंट। तो करंट्स क्या होते हैं इनको ओशनोग्राफी में जानेंगे। तो एक वार्म करंट यहां से ट्रेवल करता है इस एरिया के अंदर, एक वार्म करंट जाता है। तो उस वार्म करंट के कारण एक्चुअल में इसका डायरेक्शन कुछ ऐसा होता है। इस वार्म करंट के कारण यहाँ तापमान थोड़ा सा बढ़ जाता है और जैसे ही ओशन का टेम्परेचर बढ़ेगा यहाँ पर कई सारी मछलियां आ जाती है। तो उन मछलियों के का, को खाने के कारण यहाँ पर फिशिंग एक्टिविटी बहुत बढ़िया डेवलप्ड है, जो कि मिलती है डोगर बैंक पर। Siberian type climate, Siberian type climate की लोकेशन होती है 50 टू 70 डिग्री नॉर्थ। ये साउथ में नहीं मिलता। क्यों नहीं मिलता? क्योंकि 50 टू 70 डिग्री साउथ में सिर्फ और सिर्फ समंदर है। तो यहां पर हमें Siberian type climate southern hemisphere में नहीं मिलता। जो स्टेपिस टाइप क्लाइमेट अभी हमने पढ़ा था, इसी स्टेपिस टाइप क्लाइमेट के नॉर्थ में मिलता है हमें साइबेरियन टाइप क्लाइमेट, जो कि सबसे बढ़िया बनता है रशिया के अंदर, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में और कनाडा के अंदर। स्कैंडिनेवियन कंट्रीज यहां पर आती है, स्वीडन, फिनलैंड, डेनमार्क, इनको मिलाकर बनता है स्कैंडिनेवियन पेनिनसुला। तो वहां पर भी मिलता है जो क्लाइमेट वो होता है साइबेरियन टाइप क्लाइमेट। समर में यहां पर टेम्परेचर 20 टू 25 डिग्री चला जाता है और विंटर में temperature minus thirty to minus forty degree, minus thirty to forty degree या फिर बिलो फ्रीजिंग पॉइंट टेम्परेचर चला जाता है। वर्ल्ड की कोल्डेस्ट प्लेस, क्वेश्चन यहां से बन सकता है, the coldest inhabited place of the world is Verkhoyansk. Verkhoyansk की पहाड़ियां है यहां पर।
जो कि वर्ल्ड की कोल्डेस्ट इनहेबिटेड प्लेस के अंदर आती है, जो कि सबसे ठंडी है और जहां पर लोग रहते हैं। नेक्स्ट, यहां के प्रेसिपिटेशन की बात करें तो प्रेसिपिटेशन जो भी होता है लगभग सारा प्रेसिपिटेशन स्नो के फॉर्म में होता है। मैंने बोला था आपको जब मैंने आपको प्रेसिपिटेशन पढ़ाया था कि जब ठंडे इलाके में बारिश होती है तो बारिश बर्फबारी के फॉर्म में होती है। यहां पर जो पेड़ मिलते हैं उनको टेगा फॉरेस्ट बोलते हैं, कोनिफेरस ट्रीज, नुकीली पत्तियों वाले पेड़ यहां पर मिलते हैं जो कि यूरेशिया और अमेरिका के अंदर देखने को मिलते हैं। ये सॉफ्ट वुड ट्रीज होते हैं। सॉफ्ट वुड ट्रीज क्या होते बेटा? आपने आपकी जो माचिस होती है, माचिस की जो तीली होती है वो तीली बनती है सॉफ्ट वुड से, ठीक है। आप उतनी पतली दूसरी लकड़ी को जलाकर देखना वो इतनी आसानी से नहीं जलेगी, बट ये सॉफ्ट वुड ट्रीज जो होती है एक बार हम इसको चिंगारी दे दे वो आराम से पूरी जलती जाती है। तो वो सॉफ्ट वुड होते हैं यही जंगल, साइबेरियन टाइप ऑफ क्लाइमेट के अंदर मिलने वाला वेजिटेशन। यहां की इकोनॉमिक एक्टिविटी होती है लंबरिंग, मतलब पेड़ों को काटना, पेड़ों को काटकर उनको सॉफ्टवुड इंडस्ट्रीज में यूज करना, इनको पेपर बनाने के लिए काम में लेना, और दूसरा मछलियां पकड़ना। ये एक फ्रोजन लेक है, यहां पर टेम्परेचर कम होने के कारण जो झील है वो सारी झील पानी के ऊपर बर्फ जम जाती है। वो बर्फ जम जाने के क्या कर, कारण यहां पर क्या करते लोग, एक गड्ढा करते हैं, गड्ढा करने के बाद उसके अंदर मछली पकड़ने वाला कांटा डालते हैं और उसी के अंदर इस झील के अंदर गर्मी के कारण कई सारी मछलियां हैं और फिर उनको पकड़ते हैं। तो ये एक फिशिंग एक्टिविटी, लंबरिंग और पेपर इंडस्ट्री यहाँ की इकोनॉमिक एक्टिविटी के अंदर आती है साइबेरियन क्लाइमेट में। Next Laurentian type of climate की बात करते हैं। पहले क्या देखा, साइबेरियन टाइप क्लाइमेट जो कि बीच में मिलता है, इससे पहले ब्रिटिश टाइप देखा जो कि वेस्ट कोस्ट पे मिलता। अब हम बात करेंगे लॉरेशियन टाइप क्लाइमेट की, जिसे कैनेडियन टाइप ऑफ क्लाइमेट भी कहा जाता है। समर में टेम्परेचर यहां पर 25 डिग्री होता है, विंटर में बिलो फ्रीजिंग पॉइंट मतलब जीरो डिग्री से कम टेम्परेचर होता है। स्नोफॉल इज क्वाइट नॉर्मल, यहां पर आराम से बर्फबारी देखी जाती है। वर्ल्ड के इन एरिया के अंदर हमें लॉरेशियन टाइप क्लाइमेट कॉन्टिनेंट की ईस्टर्न कोस्ट पर देखने को मिलता है। सदर्न हेमिस्फीयर में क्यों नहीं होता? क्योंकि सदर्न हेमिस्फीयर में लैंडमास नहीं बचा है इतनी ज्यादा लेटीट्यूड्स के ऊपर। प्रेसिपिटेशन, साल भर बारिश होती है, साल भर बारिश कभी-कभी होती है स्नो के फॉर्म में और कभी-कभी पोलार ईस्टर्ली विंड्स जो यहां से आती है पोलवर्ड से, वो बारिश यहां पर करवा देती है। नेक्स्ट इकोनॉमिक एक्टिविटी की अगेन बात करें तो लंबरिंग यहां पर की जाती है और दूसरी फिशिंग। फिशिंग यहां की बहुत आउटस्टैंडिंग इकोनॉमिक एक्टिविटी है। ये बेटा हमेशा याद रखना है, हमें फिशिंग जो लॉरेशियन टाइप क्लाइमेट है, मतलब ये वाले एरिया, यहां पर फिशिंग बहुत अच्छी होती है। क्यों होती है? क्योंकि जो इक्वेटर होता है, इक्वेटर से यहां से कोल्ड करंट, वार्म करंट जाते हैं जिसका नाम है गल्फ स्ट्रीम।
अभी मैंने करंट्स नहीं बताए तो डीप में नहीं बताऊंगा। यहां से जाती गल्फ स्ट्रीम और ऊपर से आता लेब्राडोर करंट। तो लेब्राडोर एक कोल्ड करंट है और गल्फ स्ट्रीम एक वार्म करंट है। तो जब वार्म और कोल्ड करंट आपस में कोलाइड होंगे तो कैसा पानी बन जाएगा? जब गर्म पानी और ठंडा पानी मिलेगा तो लूक वार्म वाटर बन जाएगा, ना तो गर्म ना ठंडा। तो ये इस टाइप की कंडीशन जहां बनती है, जहां पर बहुत ज्यादा गर्म पानी भी ना हो और बहुत ज्यादा ठंडा पानी भी ना हो, तो यहां पर बहुत सारी मछलियां आती है और उन मछलियों को पकड़कर यहां पर फिशिंग इंडस्ट्री बहुत बढ़िया डेवलप होती है। यहां पर फोगी एटमॉस्फेयर भी बनता है। जब गर्म और ठंडा पानी आपस में मिलता है, जब वार्म वाटर और कोल्ड वाटर मिलता है, तो आपने देखा होगा बाथरूम के अंदर फोग हो जाती है। उसी टाइप से जब यहां पर वार्म ओशन करंट और कोल्ड ओशन करंट टकराते तो ये छोटे छोटे रूम में बाथरूम की तरह थे नहीं, ये बहुत बड़े एरिया होते और जब ये टकराते तो यहां पर क्या हो जाता है, पूरा फोगी एटमॉस्फेयर होता है। तो इसीलिए जो ओशन से जब हम ट्रेवल करते हैं, नेविगेशन करते हैं, तो उस नेविगेशन के अंदर यहां पर काफी ज्यादा एक्सीडेंट्स होते हैं। क्यों? क्योंकि फोगी एटमॉस्फेयर हो जाता, दिखाई नहीं देती। इवन जो टाइटेनिक था, टाइटेनिक का भी टकराने का कुछ कारण यही था कि एटमॉस्फेयर इतना ज्यादा फोगी था कि उनको आइसबर्ग दिखाई नहीं और वो चल इधर ही रहा था। ठीक है, तो यहां पर ये देखने को मिलता है फिशिंग इंडस्ट्री वार्म और कोल्ड ओशन करंट्स के टकराने के कारण। अब कहां तक देख लिया हमने बेटा? लोरेशियन भी देख लिया, साइबेरियन भी देख लिया और ब्रिटिश टाइप भी देख लिया, मेडिटेरेनियन भी कंप्लीट, स्टेपिस भी कंप्लीट, चाइना टाइप भी कंप्लीट, मानसून टाइप क्लाइमेट भी हो गया, सूडान टाइप भी हो गया, हॉट डेजर्ट्स भी हो गए और हो गया इक्वेटोरियल क्लाइमेट भी। अब हम लास्ट बात करते हैं आर्कटिक पोलार रीजन, जिसे कहा जाता है टुंड्रा टाइप क्लाइमेट। अगर आप सारे क्लाइमेट्स को याद ना रखो और सिर्फ इस ग्राफ को भी अच्छे से याद कर लो तो आपका बहुत फायदा इसके अंदर हो जाएगा। टुंड्रा टाइप क्लाइमेट की बात करते हैं, ये मिलता है आर्कटिक, सॉरी अंटार्कटिक और आर्कटिक रीजन के पास। टेम्परेचर यहां का बहुत कम होता है, बिल्कुल साल भर टेम्परेचर बहुत कम होता है। विंटर में तो temperature minus forty degree to minus fifty degree चला जाता है, समझ रहे हो, minus forty degree to minus fifty degree. यहां पर समर थोड़ी सी वार्म होती, बट विंटर तो बिल्कुल ही ठंडी होती है और विंटर में यहां पर दिन भी नहीं निकलता। जब नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में विंटर होगी तो छह महीने की रात होगी, वहीं सदर्न हेमिस्फीयर में विंटर होगी तो छह महीने की रात होगी। यहां पर जो प्रेसिपिटेशन होती है नो डाउट वो स्नो के फॉर्म में होगी, स्नो के फॉर्म में प्रेसिपिटेशन होती है। यहां पर कोई पेड़ नहीं है, छोटे छोटे मोसेस और लाइकेंस देखने को मिलते हैं इस टाइप से पेड़ों के ऊपर, और घास, ये होते हैं टुंड्रा टाइप क्लाइमेट के अंदर। यहां पर जो ह्यूमन एक्टिविटीज होती है वो सिर्फ और सिर्फ कोस्टल एरिया तक ही होती है, कॉन्टिनेंट के बीच में लोग नहीं रहते क्योंकि समुद्र आसानी से गर्म नहीं होता, ठंडा नहीं होता, तो ओशन के पास ही लोग रहते ताकि उनको थोड़ी हीट एनर्जी मिलती रहे। यहाँ के जो लोग हैं वो नोमेडिक होते हैं। नोमेडिक का मतलब घुमक्कड़, जो घूम घूम कर जीवन व्यतीत करते हैं। एक ही एरिया पर जो सेटल हो जाए वो तो परमानेंट सेटलर होते हैं, और जो मूव करते रहे उनको हम नोमेडिक बोलते हैं। तो ये नोमेडिक लोग होते हैं यहाँ पर जो कि ग्रीनलैंड, नॉर्थ कनाडा और अलास्का के अंदर मिलते हैं और जिन्हें हम एस्किमोस कहते हैं। अगेन अ इंपॉर्टेंट ट्राइब। तो एस्किमोस पीपल यहाँ पर रहते हैं। ठंड के दिनों में एस्किमोस बर्फ का घर बनाते हैं जिसे हम इग्लू कहते हैं, और इग्लू के अंदर ये लोग रहते हैं। खाने के लिए ये यूज करते हैं seals, walruses and polar bear, इस टाइप की चीजें ये लोग खाते हैं हंट करके, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर कोई खेती बाड़ी तो हो नहीं सकती, इसलिए जानवरों को हंट करके ये खाते हैं। ये है इग्लू जो आपको दिख रहा बर्फ के अंदर बनाया हुआ है। ये बर्फ जो होती है इंसुलेटर होती, हीट का, हीट को ट्रांसफर नहीं होने देती। तो जब हम इग्लू बनाते हैं और इग्लू के अंदर रहते हैं तो इग्लू के अंदर की गर्मी इग्लू के अंदर ही रहती है, वो बाहर ट्रांसफर नहीं होती, तो इसलिए हमें इसके अंदर गर्म फील होता। और ये जो छोटे-छोटे बच्चे आपको दिख रहे हैं ये एस्किमोस ट्राइब के लोग हैं, ठीक है। अब यहां पर हमारा जो चैप्टर है वो कंप्लीट हो जाता है। हमने अलग-अलग CLIMATIC REGION देखे, बहुत बड़ा चैप्टर था, हमने कंसाइज करके उसे पढ़ा हुआ है। आपको उस एरिया के अगर क्लाइमेटिक कंडीशन में रेनफॉल कितनी होती, प्रेसिपिटेशन कितना होता, प्रेसिपिटेशन कितना होता, टेम्परेचर कितना होता, अगर ये याद ना रहे तो कोई दिक्कत नहीं है, बट आपको वहां के ट्राइब्स, वहां की ग्रासेस, वहां की एग्रीकल्चर एक्टिविटीज को याद रखना है, ठीक है। और उससे रिलेटेड अब हम यहां पर क्वेश्चन करते हैं। Rockies mountain are bounded by which one of the following grassland. तो पहले तो जानना ये जरूरी है रॉकी माउंटेन कहां पर है। तो Rocky Mountain is in North America, और नॉर्थ अमेरिका में जो ग्रासलैंड मिलती है that is prairies. आपके exam के अंदर क्वेश्चन पूछा हुआ है। प्रेरीज जो है उसको हम ग्रेनरी ऑफ द वर्ल्ड भी बोलते हैं, जहां पर वीट का कल्टीवेशन बहुत बढ़िया होता है अपलचियन के मैदानों के अंदर। Next, steppes temperate continental climate is not experienced in which one of the following place. कौन सी जगह पर स्टेपिस टाइप क्लाइमेट देखने को नहीं मिलता है? Pretoria is in South Africa, Saskatchewan is in Canada, Perth Australia and Buenos Aires in Argentina. इसमें से जो प्रिटोरिया है, प्रिटोरिया के अंदर स्टेपिस नहीं देखने को मिलता है, बाकी सब जगह स्टेपिस क्लाइमेट देखने को मिलता है। तो A will be your answer, Pretoria is in South Africa. और यहां पर स्टेपिस टाइप क्लाइमेट मतलब टेम्परेट ग्रासलैंड नहीं मिलती, बाकी पर्थ में भी मिलता है और उसके बाद सस्केटचेवन में मिलता है, ब्यूनस आयरस में भी मिलता है। Next question, campos and llanos exam के अंदर पूछा है और आपको पता भी है इसका answer. Campos and llanos are tropical savanna grassland are generally found in, कहां मिलती है इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में करना कि कॉम्पोज और लानोस चैप्टर में देखना, ट्रॉपिकल ग्रासलैंड के अंदर, सवाना टाइप ऑफ ग्रासलैंड के अंदर आपको पता चल जाएगा कि कॉम्पोज और लानोस कहां देखने को मिलती है। Next, the temperate grassland in South America is known as pampas. जो साउथ अमेरिका में मिलती है उसे पेम्पास कहते हैं, जो नॉर्थ अमेरिका में मिलती है उसे प्रेरीज बोलते हैं।
नॉर्थ अमेरिका। स्टेपिस मिलती एशिया में और वेल्ड मिलती है अफ्रीका में। तो बची हुई पेम्पास, पेम्पास हमें साउथ अमेरिका के अंदर देखने को मिलती है। नेक्स्ट, विटीकल्चर यानी production of wine is a common feature of which one of the following Australian cities? तो इट इज एडिलाइड। बात किया था हमने इसके बारे में कि यहां पर मिलती है वाइन, जो कि किसके अंडर होता है, मेडिटेरेनियन टाइप क्लाइमेट के अंदर। बाकी जगह पर वाइन का कल्टीवेशन, वाइन का प्रोडक्शन नहीं होता है। Next question, which tribe is found in equatorial region? कौन सी ट्राइब इक्वेटोरियल रीजन में मिलती है? गोंड ट्राइब मिलती है इंडिया में, and India is not a equatorial country. Eskimos polar area, Bushmen Kalahari desert, but pygmies जो ट्राइब है पिग्मीज हमें देखने को मिलती है इक्वेटोरियल रीजन के अंदर। तो your answer will be pygmies. इसी के साथ साथ आज का हमारा ये लेक्चर कंप्लीट होता है। इसके अंदर हमने वर्ल्ड के कई climatic regions देखे, अलग-अलग इक्वेटोरियल, मॉनसून से लेकर के तो पोलार रीजन तक कुछ क्वेश्चंस भी लगाए। आप इस लेक्चर को देखना और यहाँ से क्वेश्चंस को लगाना। तब तक के लिए जय हिंद।